नमस्ते दोस्तों, इस हफ्ते में बहुत ही तगड़ी तगड़ी Electric Vehicles न्यूज सामने आई, बट उसमें एक बहुत ही पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक इलेक्ट्रिक व्हीकल मेरे सामने आ चुकी है, कबीरा मोबिलिटी का KM5000। इसके बारे में बात करेंगे, simple one के अपडेट के बारे में, उसके प्राइसिंग के बारे में, क्योंकि fame 2 के बारे में भी मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बनाए। आज के वीडियो में भी और डिटेल एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं, क्योंकि अभी टीवीएस, बजाज, एथर, ola और simple one सबका प्राइसिंग बढ़ने वाला है, तो बहुत सारे लोग इसके पीछे पड़े क्योंकि इनका भी मार्केटिंग चालू हो चुका है। ये बता रहे हैं कि गाड़ी ले लो, जून में प्राइसिंग बढ़ने वाली है, उसके बारे में बात करेंगे। रॉयल इनफील्ड का भी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल आने वाला है शायद, उसके बारे में बात करेंगे। और फिर मैं आपको दिखाने वाला हूं Tesla is now getting serious about starting their manufacturing in India. तो इन सारी चीजों के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन भी दबा देना, क्योंकि इतने डिटेल वीडियोस शायद ही आपके दूसरे चैनल पे मिलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं KM5000 से। KM5000 के बारे में बोलने से पहले मैं अल्ट्रावायलेट F77 आपको एक बार दिखा देता हूं। ये इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल है जो सुपर बाइक बोला जाता है, और इसके बाद में अभी जो कबीरा का, अ, जो इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल लॉन्च होने वाला है, तो ये दोनों एग्जाम्पल है कि हाउ इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री चेंज हो रही है, कैसे लोग इसके बारे में सीरियस हो रहे हैं कि सादी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स या मोटरसाइकिल नहीं, अभी सुपर बाइक्स के बारे में लोग सोच रहे हैं। ऑफकोर्स इसकी कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा होती है, बट फिर भी this is the revolution that is happening in Indian electric vehicle industry. तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि ऐसे भी electric scooters and motorcycles India में बन रहे हैं। अल्ट्रावायलेट F77 के कुछ स्पेक्स बोल देता हूँ। 307 किलोमीटर का आईडीसी रेंज है, 2.9 सेकंड्स में 0 टू 60 कर देता है। ola करता है 2.9 सेकंड्स में 0 टू 40, और simple one बोला जाता है 2.77 सेकंड्स में 0 टू 40 कर देगा। I really don't know how they are going to do it because twenty third of May को फिर से लॉन्च है, उसके बारे में बात करने वाला हूं। तो 100 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क ये दे देता है, 152 के एम पी एच का टॉप स्पीड। तो ये सुपरसोनिक, अ, डिजाइन बोला इसको, और ये you ultraviolet F77 already market में आ चुका है। कुछ लिमिटेड एडिशन इलेक्ट्रिक, अ, जो इनकी मोटरसाइकिल्स है वो ऑलरेडी डिलीवर हो चुकी है। तो best in class electric motorcycle, तो इसको कड़ा कंपटीशन देने के लिए अभी कबीरा उनकी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल लेके आ रहा है KM5000, India's fastest electric bike, ऐसा इनका टैगलाइन है। और इनका कहना है लॉन्चिंग इन फॉल 2023, तो बहुत ही जल्दी लॉन्च हो जाएगा। चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। कबीरा के कुछ इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स ऑलरेडी मार्केट में है, KM3000 है, KM4000 है। Now we have to learn about KM5000। तो KM5000 है क्या गाइस? KM5000 आपको 188 के एम पी एच का टॉप स्पीड देगा। कितना? 188। और रेंज कितना है? 344 किलोमीटर्स का range. India first single swing arm design वाला इसका व्हीकल है। और अगर मैं मीडिया किट इसका डाउनलोड करने को देखूं तो यहाँ पे मुझे पूरा इसका इंफॉर्मेशन मीडिया किट का सामने आ जाता है, जिसमें इन्होंने बहुत सारी चीज़ें मेंशन की है। जैसे इनके कुछ पीएनजी इमेजेस है जो हमारे सामने I hope खुलेंगे, क्योंकि इन्होंने क्या किया, डायरेक्टली हमें <laughs> एक्सेस दे दिया इनके ड्राइव से, तो 188 के एम पी एच का टॉप स्पीड, 344 किलोमीटर का रेंज। तो मुझे ऐसा लगता है इसका प्राइसिंग मिनिमम साढ़े तीन लाख रुपए होगा। कितना? साढ़े तीन लाख रुपए। और ये जो इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल है कॉमन मैन नहीं लेगा, बट जो कोई लेगा बहुत मजे करेगा भाई, क्योंकि ऐसी इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल अभी अगर चलाने को मिल रही है तो it is going to be amazing. तो ये इनका अपडेट था नाइनटीन्थ ऑफ मई 2023 का इनका प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इन्होंने इसमें रिवील किया कि ये इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल इंडिया में बहुत ही जल्दी लॉन्च होगी। तो अगर आपको इनको टच में आना है इनके, you can check this mobile number, इनसे कांटेक्ट कीजिए और बाकी की चीज़ें आप इनसे एक्सेस कर सकते हो। दूसरा electric motorcycle guys, Royal Enfield का न्यूज़ मैंने बोला, Royal Enfield soon bring unique differentiated electric bikes and it commits 1000 crore for current fascicle. Please understand, 1000 crore का इन्वेस्टमेंट Electric Vehicles के लिए और इलेक्ट्रिक रॉयल इनफील्ड के लिए आयशर मोटर करने वाला है। आई होप आपको पता है Eicher motor, Eicher motor is a mother company of Royal Enfield and इसमें आपको देखा जा रहा है कि Eicher Motors that has announce to acquire 10.35 percent equity stake in a Spanish electric motorcycle maker Stark Future for 50 million euros in December 2022। तो ऑलरेडी जो स्पेनिश इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल मेकर है उससे टाई अप हो चुका है और according to reported by PTI ऐसा कहा जा रहा है कि auto manufacturer has announce capex of 1000 crore for current fiscal. तो जिनको लगता है ना कि सब्सिडी कम हो रही है उसके वजह से Electric Vehicles पीछे जाएगी, भाई ये सब मोह माया है, आप गलत बात कर रहे हो। Electric Vehicles को अभी कोई नहीं रोक सकता और हमारे सामने सीधा दिख रहा है कि रॉयल इनफील्ड का जो ईवी जर्नी है जो अभी स्टार्ट होने वाला है और आपको बहुत ही जल्दी, मुझे ऐसा लगता है अगले दो साल में रॉयल इनफील्ड का इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल इंडियन रोड्स पे देखने को मिलेगा। तो ये दो इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिल्स के बारे में बात किया, ऑफकोर्स तीन अल्ट्रावायलेट के बारे में बात किया। Now I am going to talk with you about the ministry of heavy industries. Already उनका पोर्टल, उनका वेबसाइट मैं आपको दिखा चुका हूं है, ये है official website of FAME two, fame two dot heavy industry dot G O V dot in. आप जाके इसके ऊपर सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। जैसे आप यहाँ पे जाओगे स्क्रीन के ऊपर मॉडल्स में, तो आपको सारे इंडिया में जो Electric Vehicles है वो टू व्हीलर हो, थ्री व्हीलर हो, फोर व्हीलर हो, कौन से भी हो, उनके बारे में पूरी जानकारी इस पोर्टल पे आपको मिल जाती है। बट यहाँ पे अभी मैंने अमन अहमद सर का जो स्पेशल करस्पॉन्डेंट है कार एंड बाइक में, उनका LinkedIn अकाउंट खोला है, क्योंकि उन्होंने जो पोस्ट किया ना मुझे बहुत ही अच्छा लगा, एकदम कंस्ट्रक्टिव पोस्ट है। हमने एक दूसरे को अप्रिशिएट करना चाहिए, अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको अप्रिशिएट करना चाहिए एंड एक दूसरे के साथ वो शेयर करना चाहिए, इसलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने एक स्क्रीनशॉट डाला है जो आपकी तरफ आ चुका होगा अगर आप ईवी इंथुजियास्ट हो तो। तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट चेंज जो मैंने ऑलरेडी तीन दिन पहले ही बोल दिया था, किसी भी यूट्यूबर ने वो शेयर नहीं किया था, मैंने ऑलरेडी शेयर किया था कि now electric vehicle subsidy is going to reduce. पहले जो इलेक्ट्रिक व्हीकल पे सब्सिडी था वो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज प्रति किलोवाट आवर और the forty percent of the cost of vehicle था।
Now it is reduced to ten thousand rupees per kilowatt hour और the fifteen percent of the cost of vehicle. तो इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है, हर Electric Vehicle की कॉस्ट, अ, दस से तीस हजार तक बढ़ सकती है depending on the cost of vehicle. Please जान लीजिए। So if you want to buy electric vehicle this is the right time, क्योंकि जून में यह प्राइस हाइक होने वाला है और इसके वजह से आपको दिखेगा कि हर इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर अभी एड्स रन कर रहा है। Facebook हो, Instagram हो, यूट्यूब हो, सारी जगह पे आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स के ब्रांड्स के ऐड दिखेंगे जो कह रहे हैं भाई आप, आप हमारी इलेक्ट्रिक व्हीकल ले लो क्योंकि जून में प्राइसिंग होने वाली है, बढ़ने वाली है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए अगर आपको electric scooter लेना है। मैं ऑलरेडी बहुत सारे वीडियो बना चुका हूं, मेरे आप YouTube चैनल पे जाके देख लीजिएगा, जो मैंने best electric scooter बताया है, उनका कंपैरिजन बताया है, जाके देखिए आपको कौन सा अच्छा लगता है, बुक कीजिए उसको। मैं फिर से बोल रहा हूं, Bajaj Chetak, TVS iQube, Ola S one Pro, these three and along with Ather 450X with Pro Pack, जिसका प्राइसिंग ऑलरेडी एक लाख साठ हजार ऑन रोड हो जाता है। तो ये चार इलेक्ट्रिक स्कूटर्स मुझे बेस्ट लगते हैं considering the Indian road conditions and environmental conditions, और उसमें सबसे बढ़िया मुझे बजाज चेतक लगता है। This is my personal opinion, I am not talking कि आप यही electric scooter लो, आपको जो अच्छा लगता है वही लेना है। तो ये बजाज का न्यूज़ है, buy Bajaj Chetak now, thank the government later. Government FAME 2 subsidy, uh, is reduced to ten thousand rupees प्रति kilowatt hour. Then you can see this is amazing, uh, uh, poster created by Ather Energy. Ather का कलर स्कीम या एथर की पोस्ट देख के इमीडिएटली पता चल जाता है भाई ये एथर ने बनाया है, एथर कंपनी का है। तो एक जून से इनका प्राइस राइज होने वाला है और आप अगर आपकी electric scooter थर्टी फर्स्ट मई के पहले ले लेते हो, मतलब इस मंथ के एंड के पहले लेते हो, तो आप thirty two thousand five hundred rupees बचाओगे। ऐसा क्लियरली इन्होंने इनके पोस्ट के ऊपर मेंशन किया है, which is very much important. जानिए, मतलब मुझे तो लगता है एथर four fifty X with pro pack एक लाख अस्सी हजार, एक लाख नब्बे हजार तक चला जाएगा। Ather four fifty X with pro pack will go around one seventy to max to max one ninety, okay, one lakh seventy thousand to one lakh ninety thousand, that is what I feel, okay. फिर टॉक मोटर्स का भी मुझे भी मेल आ चुका है और मैंने जिस जिन, अ, इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स को सब्सक्राइब किया है मुझे मेल आ चुके हैं। इन्होंने भी कहा है act now before sixty thousand subsidy disappears in the flash. तो इनका भी बहुत बड़ा, अ, एड चल रहा है कि भाई सिक्सटी थाउजेंड बचाओ और अभी अभी हमारा electric scooter ले लो। वैसा ola का भी चल रहा है, own the future before prices go up. So this is very much important factor that electric vehicle industry is going to face. अभी जिनको लगता था कि भाई ये क्या कर दिया गवर्नमेंट ने, अरे गवर्नमेंट ने ऑलरेडी क्लियर किया था कि उन्होंने लगभग टेन थाउजेंड करोड़, मैं अगर ब्रीफ दिखाऊं आपको, ये मैं ऑलरेडी दो तीन वीडियोस में दिखा चुका हूं, बट फिर से दिखा रहा हूं क्योंकि कोई कोई लोग है ना मतलब they are not believing in the government. Already 10,000 crore का इन्वेस्टमेंट Electric Vehicles की सब्सिडी पे गवर्नमेंट ने किया था, उसमें से लगभग 75 टू 80% ऑलरेडी एग्जॉस्ट हो चुका है, कंज्यूम हो चुका है। तो गवर्नमेंट सब्सिडी बंद कर सकती है, बट उन्होंने बंद नहीं किया। They are saying that electric vehicle cost, अ, जो सब्सिडी है वो हमने रिड्यूस किया है, बंद नहीं किया है। और अगर आप पुराना सब्सिडी का मॉडल देखोगे ना, तो यहाँ पे, अ, आपको बता दूं मैं कि यहाँ पे देखो, ये पुराना मॉडल का, I hope it is visible to you, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया था कि up to eleventh of June, let me show you that, uh, with effect from eleventh of June 21, incentive of electric two wheelers is increase to rupees 15,000। तो पहले 10,000 ही था, 11 जून 21 को वो 15,000 किया गया था। तो ये फिर से वही स्टेट पे हम आ चुके हैं, 10,000 रुपीज प्रति किलोवाट आवर और the 15% of the cost of vehicle. तो ये क्यों किया? क्योंकि 2024 तक ये सब्सिडी चलाना है। तो ये था थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज जो अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में सबसे बिग न्यूज माना जा रहा है इंडियन इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री में। अभी मैं आपको लास्ट न्यूज पे लेके जाने हूँ। गाइज अभी तक वीडियो देखा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। लास्ट नहीं, सेकंड लास्ट न्यूज ये है, मैं simple one के बारे में बात करने वाला हूँ, थोड़ा एंड तक देखिएगा। ये है टेस्ला के बारे में। Guys, Tesla is now getting serious and they are planning to have their electric vehicle manufacturing facility in India, which is very much important, क्योंकि टेस्ला एक रिनाउंड ब्रांड है, आपको पता है टेस्ला एंड बीवाईडी ये दोनों बहुत ही बड़े ब्रांड है। अगर मैं आपको टेस्ला का कुछ, अ, वेबसाइट दिखाऊं, लेट मी शो यू, तो आप फैसिनेट हो जाओगे कि टेस्ला ऑलरेडी कितने आगे पहुंच चुका है। If you see the experience that Tesla is giving, let me show you, uh, <laughs> yes, I want to see solar panel, sunroof भी आ चुका है Tesla model S. Okay, so Tesla model S का आप जानकारी देखिए सिर्फ, हाँ। इसका पीक पावर 1020 हॉर्स पावर है, एक हॉर्स पावर मतलब 746 watt, top speed 200 miles per hour. देखिए यहाँ 0 टू 60 करेगा 1.99 सेकंड्स में, और रेंज देखिए आप 396 माइल्स है। So it is going to be always more than 420 kilometers of range if you consider in kilometers. अगर आप इंटीरियर देखोगे पागल हो जाओगे। तो ये सब इंडिया में आने वाला है। ऑलरेडी हुंडई हो गया, टाटा हो गया, महिंद्रा हो गया, एमजी हो गया, these are coming up with their electric four wheelers in India. Already electric vehicles है, बट जब टेस्ला आएगा, बीवाईडी भी की, बीवाईडी की भी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल मैंने नासिक में देखी थी, तो ये अमेजिंग चीज होने वाली है। And this is how electric vehicle sector is growing in India, and this is amazing thing because I feel great कि we are moving towards era where we are going to completely nullify the tail pipe emissions. मतलब जो धुआं होता है ना पेट्रोल और, अ, डीजल व्हीकल के वजह से, वो ऑलमोस्ट जीरो हो जाएगा जब हम सब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को, अ, परचेस करेंगे, चलाएंगे। और ये कब होगा? जब कंपटीशन बढ़ेगी, प्राइजेस कम होगी और, और अच्छा हम कर पाएंगे। Now this is the positive news and one more positive news I think.
simple one के बारे में कि उनका प्राइस जो अपडेटेड है it is around one lakh forty five thousand बोला जा रहा है। जब लॉन्च किया था तब वन लाख टेन थाउजेंड था, नाउ इट इज जो मैंने सुना है one lakh forty five thousand. But ये डिलीवरी जो होगी ना गाइस ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई को, मतलब मैं जब ये वीडियो शूट कर रहा हूँ it is twenty second of May, twenty third of May मतलब कल ये लॉन्चिंग करने वाला है। तो लॉन्चिंग करने के बाद डिलीवरी तो होगी जून या जुलाई में, और जून में नए सब्सिडी के अनुसार प्राइसिंग होने वाली है। तो इसका प्राइसिंग कितना होगा? <laughs> I think it is going to be more than 1.5 lakhs. This is what I feel, and this is shocking factor for most of you those who have. Uh, ये देखो रेंज भी अपडेट हो गया, 212 हो गया, पहले 236 था, देखो अपडेट हो गया <laughs> 236 था, अभी 212 हो गया। कल का ही वीडियो मैंने जो बनाया उसमें 236 था, इसमें 212 दिख रहा है, तो कम करते जा रहा है zero to forty two point seven seven seconds में। तो इसका प्राइसिंग 1.5 लाख के ऊपर जा सकता है, ऐसा मेरा कहना है, क्योंकि FAME 2 जो अपग्रेड हो चुका है वो कंसिडर करके प्राइसिंग तो बढ़ेगा। कोई भी आपको 236 किलोमीटर रेंज वाला Electric Scooter 1,30,000 में, 1,40,000 में नहीं दे पाएगा। This is the fact, because बहुत सारी चीज़ें होती है जो आपको कंसिडर करनी पड़ती है while manufacturing the vehicle. And I appreciate that they are coming up with the good product, but it is too late I think, because already Ola has overtaken the market, and Ola को पीछे डालना अभी तक it is difficult now because they have already set up 500, uh, what you can say experience centers across India, and now it is really very tough to conquer <laughs> Ola Electric. जब इन्होंने लॉन्च किया था तब ola को पीछे डालने के लिए किया था, क्योंकि ola ने भी 15 अगस्त 2021 को लॉन्चिंग किया, simple one ने भी उसी दिन लॉन्चिंग किया, तो <laughs> कड़ा टक्कर देना चाहते थे, बट ola का बैकग्राउंड इतना बड़ा है, ऑलरेडी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट्स ola के पास थी। simple one एक कंपैरेटिवली बहुत ही नया चीज़ था। अ, ola जो भावेश अग्रवाल जी है उनका ऑलरेडी बिजनेसेस है बहुत सारे, बहुत फंडिंग उठाया है उन्होंने, तो वो सब कर पाए, बट simple one को it is going to be difficult, it is for sure. तो ये थे गाइज कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स। इसमें मुझे सबसे अच्छी बात ये लगती है कि, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सब्सिडी बंद नहीं किया है, कम किया है। Secondly I feel good that finally good electric motorcycles are also coming in India, like Kabira KM5000, already Ultraviolette F77 is there, but the costing of this electric motorcycles is more than 3.5 lakhs. अगर बात करें सब्सिडी की तो सब्सिडी ऑफकोर्स रिवाइज हो चुकी है, that I told you already. It is now 15% of the cost of vehicle और 10,000 rupees per kilowatt hour, whichever is less, and the simple one electric scooter of course, and Royal Enfield भी इलेक्ट्रिक में आ रहा है। तो आपको क्या लगता है इन सारे न्यूज़ के बारे में? आप मेरे चैनल से जुड़े उसके लिए thank you so much. Please like share and subscribe. मिलेंगे गाइस हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।